पहला प्रधानमंत्री मैं देख रहा हूं जो हमारे देश का जो झूठ बोलता है और खुले में बोलता है और खुल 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 कर बोलता है। चार पीढ़ियां जनरेशंस फौज में यूनिफॉर्म सर्विसेज के अंदर है। मेरे सगे चाचा उन्नीस सौ बासठ की चाइना की लड़ाई के शहीद हैं, वीर चक्र हैं। हम पीढ़ी दर पीढ़ी देश की सेवा, चाहे वो पुलिस सर्विसेज के अंदर फादर आईपीएस ऑफिसर थे, ग्रैंडफादर भी ऐसे ही थे, तो फौज, पुलिस, यूनिफॉर्म, आईएएस, ये हमारा चार पीढ़ी से पेशा है। देश के लिए काम करना है, चाहे वो सेना में रहकर या सेना से बाहर रहकर। तो हम लोग काम कर रहे हैं, देश के लिए समर्पित है हमारा परिवार। एक सौ, एक सौ छब्बीस की जगह पे छत्तीस जहाज कर दिया और छत्तीस के छत्तीस फिनिश्ड कंडीशंस के अंदर हम, आ, उनसे लेंगे। तो टेक्नोलॉजी कहाँ आई हमारे पास? और उसका जो थर्टी परसेंट ऑफसेट के जरिए जो देश में, आ, खर्च होना था इस पूरे के पूरे जो सौदे के अंदर, तो थर्टी परसेंट जो खर्च होना था वो एच ए एल से, जिसका पिछले साठ साल का इतिहास है जहाज बनाने का, उससे लेकर अनिल अंबानी की कंपनी को दे दिया, जो सिर्फ एक महीना पहले इस्टेब्लिश हुई थी, जिनको मालूम नहीं था कि जहाज का नट बोल्ट कैसे बनता है, उसको देने का काम किया। तो ये तो सीधा-सीधा दर्शाता है कि आपने प्रेफरेंस के तौर पे एक अपने दोस्त को, आपने उसकी कंपनी को पूरा का पूरा ठेका दे दिया। तो ये क्या, ये क्या तरीका है? आज जब दस साल के शासन के बाद मोदी जी कह रहे हैं कि अंबानी और अडानी के पास काला धन है, तो वो ऐसे ही तो धन इनका इकट्ठा कराया। पहली बार के जो वोटर हैं, क्या उनकी वोट हमें पुलवामा के शहीदों या बालाकोट की स्ट्राइक के ऊपर हमें मिल सकती है? ये मोदी जी का भाषण है। शर्म आती है ऐसी बात। कैसे एक राजनीतिक पार्टी या एक प्रधानमंत्री अपनी सत्ता पाने के लिए देश की सेना का इस्तेमाल कर सकता है?
ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟ ନିର୍ବାଚନ ସମୟ। ଆଉ ଗୋଟେ ଦିନ ପରେ ଯଦି କହିବା ପ୍ରଥମ ଓଡ଼ିଶାର ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ନିର୍ବାଚନ ଆରମ୍ଭ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଭୋଟ କେବଳ ନିଜ ସହରକୁ ନୁହଁ କି ନିଜ ରାଜ୍ୟକୁ ନୁହଁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ ଯେଉଁ ନିର୍ବାଚନ ଚାଲିଛି ପ୍ରକୃତରେ ଦେଶକୁ ମଧ୍ୟ ବଞ୍ଚେଇବାର ସମୟ ଆସିଛି। ଆଉ ପ୍ରତିଟି ଲୋକଙ୍କର ଗୋଟେ ଭୋଟ ବି ବହୁତ କିଛି ଦରକାର ପଡ଼େ ଦେଶକୁ ଗଠନ କରିବା ପାଇଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି କହିବା ରାଜନୀତିରେ କେବଳ ଶିକ୍ଷିତ ଯୁବକ ନୁହଁ, ବରଂ ରାଜନୀତି ଭିତରେ ଆମ ଦେଶର ସେନା ସହିତ ଯିଏ ଦୀର୍ଘ ବର୍ଷ ଧରିକି ଯିଏ ଯୋଡ଼ି ହେଇକି ରହିଥିଲେ, ସେଭଳି ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି। ତ ଆଜି ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି Col Rohit Chaudhary ସାର୍, ତାଙ୍କ ସହିତ ସିଧାସଳଖ କଥା ହେବା ଆଉ ସିଏ କାହିଁକି ଖାସ କରିକି ଏଭଳି ରାଜନୀତି କ୍ଷେତ୍ରକୁ ଇଚ୍ଛା କରିଛନ୍ତି ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ କଂଗ୍ରେସ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେଇ କି ପ୍ରକାର ଆହ୍ୱାନ ଦେଉଛନ୍ତି ସେ ବିଷୟ ନେଇକି ଆଲୋଚନା କରିବା। सर जी, पहले आपको स्वागत करना चाहेंगे। अ, सर, ये जो जिस तरह से कि 2024 का निर्वाचन, अभी इलेक्शन का मौसम चल रहा है, सबके मन में एक उत्सुकता है और सभी वोट देने के लिए भी रेडी है, पर कहीं ना कहीं वोट इधर उधर हो जाता है। तो आप एक मतलब कि खास करके देश के सेना के सेना में शामिल थे, उसमें से रिटायर करने के बाद फिर आप राजनीतिक ओर क्यों आए?
देखिए, हर इंसान के लिए बड़ा ज़रूरी है कि पहले आप अपना काम करते हैं और उसके बाद जो आपने अपनी ज़िंदगी में सीखा है उसको वापस समाज को देना ज़रूरी है। हमें फौज ने बहुत कुछ दिया, धर्म निरपेक्षता दी, काम करने का तरीका दिया, विजन दिया, ट्रेनिंग दी। तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि आगे वाले आने वाली पीढ़ियां हैं उनको भी हम अपना जो ज्ञान है, जो अपनी सोच है, जो हमने सीखा है, उसको आगे पास करें। तो राजनीतिक तौर पे और सामाजिक तौर पे हम समाज में काम कर रहे हैं, लोगों को उत्थान करने का काम कर रहे हैं, युवाओं को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं, उनको रोज़गार के बारे में बताने का काम कर रहे हैं। बहुत कुछ है जो चीज़ हम कर रहे हैं। तो ये विजन लेके चले हैं तो, तो आगे चलेंगे, काम करेंगे।
फौज में भर्ती हुए देश के लिए, देश को बचाने के लिए, देश को सुरक्षा देने के लिए, अभी राजनीति में घुसे हैं, किसके लिए?
देखिए, मेरी चार पीढ़ियां, जनरेशन्स फौज में यूनिफॉर्म सर्विसेज के अंदर है। मेरे सगे चाचा उन्नीस सौ बासठ की चाइना की लड़ाई के शहीद हैं, वीर चक्र हैं। हम पीढ़ी दर पीढ़ी देश की सेवा, चाहे वो पुलिस सर्विसेज के अंदर फादर आईपीएस ऑफिसर थे, ग्रैंडफादर भी ऐसे ही थे, तो फौज, पुलिस, यूनिफॉर्म, आईएएस, ये हमारा चार पीढ़ी से पेशा है। देश के लिए काम करना है, चाहे वो सेना में रहकर या सेना से बाहर रहकर। तो हम लोग काम कर रहे हैं, देश के लिए समर्पित है हमारा परिवार, हम पूरी तरह से समर्पित हैं और हमें देश के लिए जान देने के लिए, काम करने के लिए जब कभी भी मौका मिलेगा तो आगे ही आगे पाएंगे।
एक सवाल सर, बातें, अ, कुछ ऐसे बात हो, होगा, मतलब कि कुछ ऐसे पूछेंगे भी हम, अ, कहीं गुस्सा नहीं होंगे आप, <laughs> कि वो क्षेत्र एक दूसरा होता है कि जब कोई सेना में घुसते हैं तो उनका स्टाइल, उनका स्ट्रैटेजी, उनका काम, उनका तरीका सब कुछ अलग होता है, पर जो राजनीति होता है वो सबसे अलग होता है, ये पूरा डिफरेंट होता है। तो जब भी अगर आपने राजनीति में भी घुसे कि देश को लिए, देश के लिए जो भावना था वही भावना लेके आप राजनीति पे घुसे, तो कांग्रेस क्यों, जो कि पिछले 10 सालों से भी अभी राजनीति में ठीक तरह से मतलब कि खुद को खड़ा करने के लिए भी अभी लगा पड़ा हुआ है।
देखिए, जो हमारी सेनाएं हैं, भारतीय सेनाएं हैं, वो हमें दिखा, हमें सिखाती हैं शहादत देना, कुर्बानियां देना। ट्रेनिंग ऐसी होती है कि देश के लिए मर मिटने का जज्बा। कांग्रेस पार्टी का इतिहास देश की आज़ादी दिलाने से पहले से लेकर आज तक का जो इतिहास है, देश को जोड़ने का है, धर्मनिरपेक्षता का है, सबका सम्मान करने का है। ऐसे ही फौज हमें सिखाती है सर्वधर्म समभाव, एक ही चार दीवारी के अंदर मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, गिरजा, सब कुछ एक साथ। जो पलटन का धर्म वही मेरा धर्म, पलटन सिख तो मैं सिख, पलटन जाट तो मैं जाट, पलटन अहीर तो मैं अहीर, पलटन अगर मराठी तो मैं मराठी, अगर पलटन मद्रासी तो मैं मद्रासी। तो ये हमें सिखाया है। और कांग्रेस पार्टी का जो, की जो भावना है धर्मनिरपेक्षता की, सब लोगों को साथ लेके चलने की, गरीब से गरीब और अमीर से अमीर, सामाजिक तौर पे वंचित शोषित सबको साथ लेके चलने की, यही भावना फौज सिखाती है, यही भावना कांग्रेस पार्टी की है। लेकिन आपका सवाल जो है कि कांग्रेस ही क्यों, क्योंकि ये फौज का जो फिलॉसफी है, इथॉस है, वो कांग्रेस के साथ मैच करता है। फौज का इथॉस राष्ट्रवाद का भी है, लेकिन फौज का इथॉस BJP की जो जाति धर्म में बांटने की जो राजनीति है, जोड़ने की नहीं बांटने की जो राजनीति है, वो देश के लिए बहुत हानिकारक है और देश के लिए बहुत ही घातक है। तो इसलिए BJP आरएसएस पूरी तरह से क्रॉस, नो।
BJP और आरएसएस वो हमेशा देश को जोड़ने की बात करते हैं, देश के लिए उनका समर्पित भावना वो सब उन, उन्होंने बोलते हैं। और लास्ट बात अगर बोले कि लास्ट दस साल से BJP सरकार पे है, तो अगर आप BJP पे जाते तो कहीं ना कहीं लोगों के लिए जो सेवा करने की अवसर आपको भी मिल सकता था।
देखिए, BJP वाले प्रलोभन देने की बहुत कोशिश करते हैं, पद और प्रतिष्ठा देने की बात करते हैं। पद तो हम सैंतालीस साल की उम्र में कर्नल का पद था, आगे जनरल भी बनते, पद तो हम वहीं छोड़ के आए जब हमने समाज में कदम, समाज के लिए कार्य करने के लिए कदम रखा। और प्रतिष्ठा पीढ़ी दर पीढ़ी देश की सेनाओं में, देश के यूनिफॉर्म सर्विसेज के अंदर काम करने की प्रतिष्ठा हमारे परिवार में है। तो ना हमें पद चाहिए ना प्रतिष्ठा चाहिए, सब कुछ हमारे पास है। हम समर्पित भावना से कांग्रेस पार्टी के एक कार्यकर्ता हैं, काम कर रहे हैं, दस साल से काम कर रहे हैं। और हमने कांग्रेस पार्टी 2014 में तब ज्वाइन करी फौज छोड़ के, जब कांग्रेस पार्टी उतार पर थी, लेकिन भावनाएं फौज के साथ मिलती थी, तो इसलिए चुनाव कांग्रेस पार्टी का था, चुनाव कांग्रेस पार्टी के लिए किया था। और 10 साल से काम कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। जब तक जिंदा हैं तब तक धर्मनिरपेक्ष, राष्ट्रवादी, देश के लिए, युवाओं के लिए, समाज के लिए काम करते रहेंगे।
कर्नल सर, आप जब अ, सेना में थे तो वहाँ पे आपको मतलब कौन से कौन से पोस्ट मतलब कौन से दायित्व आपको मेजोरिटी दिया गया था, किस पद को लिए आप पूरा आपको दायित्व दिया गया?
देखिए, मैं एक इंजीनियर हूँ, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंदर काम किया। मैंने टैंक यूनिट्स के अंदर भी काम किया, मिसाइल यूनिट्स के अंदर भी काम किया, आर्टिलरी के अंदर काम किया, पृथ्वी मिसाइल के अंदर काम किया, क्वादरात मिसाइल्स के अंदर काम किया। तो पृथ्वी मिसाइल देश की जो आणविक मिसाइलें हैं उनके ऊपर काम किया। तो बड़े अलग-अलग पदों पे काम किया है। तो फौज की बहुत सारी चीज़ें जो हैं बारीकियां मैं नहीं बताना चाहूँगा, लेकिन कि फौज में मौका मिला सीखने का, काम करने का, और फौज ने आज जो कुछ भी हूँ वो मैं फौज की शिक्षा, फौज के सभी धर्मों को साथ लेकर काम करने की जो उनकी भावना है, जो एक दूसरे के साथ मिलजुल कर देश को जोड़ने की भावना है, देश को बचाने की भावना है, देश को आगे बढ़ाने की भावना है, उसके साथ हम लोग चल रहे हैं। और आने वाले समय के अंदर भी हम जिस तरह से देखते हैं कि राहुल गांधी जी ने 4000 किलोमीटर की भारत जोड़ो यात्रा की है, तो वो देश को जोड़ने की यात्रा की है।
इतने सारे जगह पे घूमे और इतने सारे आपको अगर बोले तो तजुर्बा बहुत सारे हैं, पर उस टाइम पे और इस टाइम पे दोनों में कुछ अंतर है। जो उस टाइम में कांग्रेस था तो कांग्रेस के सत्ते में कि आर, इंडियन आर्मी कौन से पोजीशन पे था, उसके पास क्या-क्या इक्विपमेंट थे, और अभी जो BJP सरकार है तो वो इक्विपमेंट बढ़ा है और या फिर नहीं, या फिर जो इक्विपमेंट है वो सब वेस्ट है, क्या लगता है आपको?
नहीं, देखिए, आप ये मान के चलें कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ था तो हमारे देश में ना तो सुई बनती थी, ना मिलिट्री इक्विपमेंट बनता था, सब कुछ इंपोर्ट होता था। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके 2014 के बीच ज़्यादातर पाँच छः साल छोड़कर कांग्रेस पार्टी का राज रहा। देश की सेनाओं को मजबूत करने का काम कांग्रेस पार्टी ने सिलसिलेवार किया। अलग-अलग प्रधानमंत्री, अलग-अलग सरकारें आई और जो हमारी जो डिफेंस कैपेबिलिटीज़ थी, तब हम बिल्कुल ही कमज़ोर स्थिति में थे उन्नीस सौ सैंतालीस में। उसके बाद जिस तरह से डीआरडीओ बना, इसरो बना और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस बनी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हमारे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स बने, डिफेंस पीएसयूज बने, डिफेंस के इक्विपमेंट हमने बनाने शुरू किए। तो तब से लेके और 2014 के बीच का मैं आपको बता सकता हूं, क्योंकि फौज एक काम करने का तरीका है। हम पंद्रह साल, हमारे बीस साल की पर्सपेक्टिव प्लानिंग होती है, फाइव फाइव ईयर की पर्सपेक्टिव प्लानिंग है कि हम क्या-क्या प्रोक्योरमेंट करेंगे, क्या-क्या हम चीज़ बनाएंगे। हमारे देश में 2014 तक टैंक भी बनते थे, जहाज भी बनते थे, शिप भी बनते थे, सैटेलाइट्स भी बनती थी, रॉकेट्स भी बनते थे, मिसाइलें भी बनती थी। तो 2014 से पहले सब कुछ हमने अचीव कर लिया। न्यूक्लियर पावर भी हम बन चुके थे उन्नीस सौ चौहत्तर में जब हमने ये न्यूक्लियर टेस्ट किया था। 1975 में हमने आर्यभट्ट अपना लॉन्च किया था। तो इस तरह करके हम हर इक्विपमेंट बना रहे थे। देश को इस 60 साल में पूरा मजबूत बनाया गया, 65 साल के अंदर मजबूत बनाया गया, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके और 2014 तक। और मोदी जी को, एनडीए सरकार को जो आगे एक नींव बना के दी थी, उसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा इजाफा नहीं हुआ, बढ़ा, कोई बहुत ज़्यादा डिफेंस इक्विपमेंट हमारा नहीं आया। अब जैसे हमारे राफेल जहाज से कांग्रेस पार्टी ने एक सौ छत्तीस, वन थर्टी सिक्स राफेल जहाज लेने थे, जिनमें से कुछ जहाज, 18 जहाज फिनिश कंडीशन में आने थे, बाकी सारी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होके एचएएल को बनाने का, हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड को बनाना था। लेकिन मोदी सरकार ने आकर 136 की जगह पे 36 जहाज बना दिए, एक सौ, एक सौ छब्बीस की जगह पे 36 जहाज कर दिया और 36 के 36 फिनिश्ड कंडीशंस के अंदर हम, आ, उनसे लेंगे। तो टेक्नोलॉजी कहाँ आई हमारे पास? और उसका जो 30% ऑफसेट्स के जरिए जो देश में, आ, खर्च होना था इस पूरे के पूरे जो सौदे के अंदर, तो 30% जो खर्च होना था वो एचएएल से, जिसका पिछले 60 साल का इतिहास है जहाज बनाने का, उससे लेकर अनिल अंबानी की कंपनी को दे दिया, जो सिर्फ एक महीना पहले इस्टेब्लिश हुई थी, जिनको मालूम नहीं था कि जहाज का नट बोल्ट कैसे बनता है, उसको देने का काम किया। तो ये तो सीधा-सीधा दर्शाता है कि आपने प्रेफरेंस के तौर पे एक अपने दोस्त को, आपने उसकी कंपनी को पूरा का पूरा ठेका दे दिया। तो ये क्या, ये क्या तरीका है? आज जब 10 साल के शासन के बाद मोदी जी कह रहे हैं कि अंबानी और अडानी के पास काला धन है, तो वो ऐसे ही तो धन इनका इकट्ठा कराया। आज वो धन जो इकट्ठा हुआ हुआ है, अगर वो काला धन है तो उनको पकड़ो। लेकिन जहां तक बात है डिफेंस इक्विपमेंट की, अगर मोदी जी ये कहते हैं कि हमने सब कुछ बनाया, 2014 के अंदर देश आजाद हुआ, 2014 के अंदर देश की सेना जो है मजबूत हुई, तो ये झूठ बोलते हैं। 1962 की लड़ाई, 1965 की, 71 की, कारगिल का युद्ध, अ, इसके अलावा और पूरे वर्ल्ड के अंदर हमारी जो, अ, जो Indian army, Indian defence forces, उनका जो स्ट्रेचर है, लेवल है, ट्रेनिंग है, वो वर्ल्ड की सबसे बढ़िया फौज है। नंबर 1 फौज थी, नंबर 1 थी। आपने उस नंबर 1 को बना के बना के रखा। ये हम उसके लिए आपको आपको श्रेय नहीं देंगे, क्योंकि ये सिस्टम एक बना दिया गया था पहले से, फौज को पूरी तरह से इंडिपेंडेंट और गैर राजनीतिक रखा गया, गैर राजनीतिक। तो इसलिए फौज सिलसिलेवार अपने आप मजबूत होती चले गई। सरकार ने पीछे से बैकिंग देते रहे और जितो उनको फंड्स मुहैया कराना था, जो इंडिपेंडेंट स्ट्रक्चर देना था, वो देने का काम किया कांग्रेस की पार्टी की सरकार ने। लेकिन 2014 के बाद फौज का आपने गलत इस्तेमाल किया। कांग्रेस पार्टी की सरकार ने या 2014 से पहले की सरकारों ने कभी भी राजनीति के लिए, वोट मांगने के लिए कभी भी फौज का इस्तेमाल नहीं हुआ किया। 1971 वॉर के अंदर एक मुल्क के, पाकिस्तान के दो हिस्से कर दिए। बांग्लादेश नामक एक देश को जन्म देने का काम किया। 93,000 सोल्जर्स पाकिस्तान के सरेंडर कराए गए ढाका के अंदर। कभी उसका राजनीतिक फायदा नहीं लिया गया, उसके नाम पे वोट नहीं मांगी। लेकिन शर्म आती है और दुख होता है जब आप अपने देश के शहीदों के नाम पे वोट मांगते हो। याद है मोदी जी ने 2019 के चुनाव के वक्त जो पुलवामा में हमारे 40 जवान शहीद हुए थे, 300 किलो आरडीएक्स वहां पर घूम रहा था, शहीद हुए। उस अटैक के अंदर शहीद होने के बाद देश में एक सेंटीमेंट जनरेट हुआ कि इसका बदला लेना चाहिए। बालाकोट पे स्ट्राइक की गई। उस पुलवामा के हमले के ऊपर और सेना के एक्शन के ऊपर, सेना कारगर एक्शन हमेशा करती रही है और करती रहेगी। वो किसी राजनीतिक पार्टी की बपौती नहीं है सेना, भारतीय सेना। वो आपकी, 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 हम सबकी सेना है, हिंदुस्तानियों की सेना है, भारत देश की सेना है। वो किसी राजनीतिक पार्टी की, मोदी की या किसी और राजनीतिक पार्टी की बपौती नहीं है। वो अपना काम करती है, बखूबी करती है, अच्छी तरह करती है और आगे भी करती रहेगी। लेकिन उनके नाम पर अगर आप वोट मांगते हैं तो ये गलत है। उनके एक्शन के ऊपर आप कहते हैं कि हमें पहली बार के जो वोटर हैं, क्या उनकी वोट हमें पुलवामा के शहीदों या बालाकोट की स्ट्राइक के ऊपर हमें मिल सकती है? ये मोदी जी का भाषण है। शर्म आती है ऐसी बात।
कैसे एक राजनीतिक पार्टी या एक प्रधानमंत्री अपनी सत्ता पाने के लिए देश की सेना का इस्तेमाल कर सकता है? उसके बाद जब आप दूसरा कार्यकाल आपको मिला, आपने देश की सेनाओं को कमजोर करने का काम किया, देश की सेना का राजनीतिकरण किया जो कभी नहीं आज तक हुआ था। आपके देश, आपने देश के सैनिकों को सेल्फी पॉइंट की सेल्फी पॉइंट बनाएंगे। देश की जो कैंटोनमेंट होती है, डिफेंस एरिया होते हैं, उनके अंदर बहुत सारी खुफिया जानकारियां होती हैं। आप वहां पे सेल्फी पॉइंट नहीं बना सकते हैं। कैसे हम अपनी ऑपरेशनल इंटेलिजेंस या और बहुत सारे इक्विपमेंट, क्या है हमारा ऑपरेशनल काम, कहाँ हमने जाके काम करना है, कितनी हमारी स्ट्रेंथ है, क्या हमारा इक्विपमेंट है, क्या हमारी कैपेबिलिटी है, क्या हमारे तौर तरीके हैं, स्ट्रेटेजी है काम करने की। हम सेल्फी पॉइंट के जरिए ये सब चीजें जो नहीं बता सकते हैं। आपने उसका राजनीतिकरण करने का काम किया। उसके बाद आप कहते हैं कि हम मेरी माटी मेरा देश, हमारे सैनिक अपने अपने घर जाएंगे, मिट्टी उठाकर लाएंगे और पता नहीं क्या बनाएंगे, कौन सा स्मारक बना रहे थे भगवान जाने। लेकिन सैनिकों का काम, जिसका काम देश की सुरक्षा, देश की सरहदों की रक्षा करना है, बॉर्डर्स की रक्षा करना है, जिसके हाथ में बंदूक होना चाहिए, हथियार होना चाहिए और दुश्मन को नेस्त नाबूद करने का एक जज्बा होना चाहिए, उसको मिट्टी उठवाने का काम कर रहे हैं। क्या करना चाहते हैं मोदी जी आप? तो ये राजनीतिकरण करना शुरू। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो 15 दिन से ज्यादा सैनिक 15 दिन से ज्यादा की छुट्टी पे जाएगा तो वो गैर राजनीतिक संगठनों में, BJP आरएसएस के स्पॉन्सर्ड संगठनों में जाकर काम करेगा और उस काम करने की रिपोर्ट अपनी यूनिट के अंदर सबमिट करेगा। ये कौन सी फौज है भाई? वो बंदा साल में 2 महीने की छुट्टी उसको मिलती है, वो अपने घर और परिवार को, अपने बच्चों को, अपने, अ, सब चीज को लुक आफ्टर करना है। जब वो सरहद के ऊपर खड़ा होता है, घर में कोई बीमार होगा, कोई बच्चा बीमार होगा, फैमिली बीमार होगी, कुछ और होगा, कोई जीना लगेगा, कोई मरना लगेगा, लेकिन वो देश की सरहद को छोड़ के नहीं जाता। तो उसके 2 महीने उसके परिवार को देने के लिए। ये आपके स्पॉन्सर्ड राजनीतिक संस्थाओं और स-, जो BJP आरएसएस की स्पॉन्सर्ड संस्थाओं में काम करके और उनको, उनका ब्रेन वॉश करने का काम नहीं होता। तो ये भी सुनने में आया कि उन्होंने प्रचार के लिए कि जो विकसित भारत का सपना है वो लेकर सारे देश में आईएएस आईपीएस अधिकारी और सेना के अधिकारी भी पूरे देश में जाएंगे और मोदी जी की कामों का प्रचार करेंगे।
ये सेना की हमने कल्पना नहीं की थी। हमें ऐसी सेना नहीं चाहिए जिसमें आप सेना का राजनीतिकरण कर रहे हो। देश की सेना का हमने एक स्टेचर बनाया है, सम्मान बनाया है, वो हर वर्ग की, देश के हर नागरिक की सेना है। उसको आप प्रचार तंत्र में इस्तेमाल ना करिए। जो उसका काम है करने दे, उनको अपना काम अच्छा अच्छी तरह से करना आता है और वो देश की सुरक्षा करने में काबिल है, सक्षम है और बहुत अच्छी तरह से कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे।
अ, सर, अभी 10 साल से मोदी जी हैं, पर अगर देखा जाए तो उससे 5 साल भी भाजपा ही था, पर वहाँ पे अटल बिहारी जी थे। उनका शासन और मोदी जी का शासन, इन दोनों के शासन में बहुत अंतर है या फिर कुछ अंतर लगता है आपको?
देखिए, ऐसा है, जो मोदी जी हैं वो सिर्फ और सिर्फ अपने मन की बात करना चाहते हैं। जो मैं हूं, जो मैं कहना चाहूं, जो मैं कहूं वही सही, बाकी सब गलत। मैं जिसको चाहूं वो रहे, बाकी सब खत्म। ऐसे देश नहीं चलता। जो भाजपा का, अटल बिहारी वाजपेयी जी का कार्यकाल था, वो उस समय के नेता थे जिनको कांग्रेस पार्टी ने अपना रिप्रेजेंटेटिव बना के यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर यूएनओ में भारत की रिप्रेजेंटेशन करने के लिए भेजा। ये थी राजनीति। एक, एक दूसरे का सम्मान था, इज्जत थी, वैल्यू करते थे एक दूसरे की बातों को। हो सकता है विचारधारा का डिफरेंस हो, लेकिन एक दूसरे का सम्मान था। मोदी जी ने वो सम्मान और जो प्रधानमंत्री के एक पद की गरिमा थी उसको गिराने का काम किया है। जो उनके वक्तव्य पिछले कुछ दिनों में आ रहे हैं, कभी नहीं सोच सकते थे कि हमारे देश का प्रधानमंत्री वो चुनाव के दौरान में किसी पार्टी के को गलत दिखाने के लिए ये कहेगा कि वो तो आपके घर ले जाएंगे, मंगलसूत्र बिकवा देंगे, छिनवा देंगे, आपके घर से आपकी भैंसें उठा के ले जाएंगे। अरे मोदी जी, आप प्रधानमंत्री हैं, भारत देश के प्रधानमंत्री हैं। India is one of the biggest and the most powerful nation economically और डिफेंस के तौर पे।
आपको ऐसी बातें शोभा नहीं देती है।
अभी मोदी जी ने एक मैनिफेस्ट भी निकाला हुए हैं, तो उस मैनिफेस्ट में हमारे इंडियन आर्मी के लिए कुछ ऐसा चीज़ लगता है कि ये भी उनके लिए भी ज़रूरी है और स्वीकार कर सकते हैं ऐसे ये मैनिफेस्टो?
मोदी जी का मैनिफेस्टो जो डिफेंस सेक्शन है, वैसे तो मोटे तौर पे सारा है, डिफेंस सेक्शन के अंदर डिफेंस को लेकर डिफेंस के लिए कोई भी चीज़ नहीं कही गई है, कोई वेलफेयर के बारे में बातचीत नहीं कही गई है। जैसे कांग्रेस के मैनिफेस्टो को और इनके आप दोनों को कंपेयर करेंगे, कांग्रेस ने कहा कि हम वन रैंक वन पेंशन जो यूपीए सरकार ने प्लान किया था उसके हिसाब से हम वन रैंक वन पेंशन देंगे। 26 फरवरी 2014 को यूपीए सरकार ने इसको पास किया था और दोनों पार्लियामेंट के में इसको यूनैनिमसली पास किया गया था यूपीए के कार्यकाल में। उसके हिसाब से हम इसको देंगे। लेकिन मोदी जी इसके बारे में चुप है। मोदी जी कहते हैं जी मैंने तो वन रैंक वन पेंशन में जब आज तक एक लाख करोड़ रुपया दे दिया है, तीस हज़ार करोड़ रुपए का तो उनका डिफरेंस अक्टूबर 2023 से लेके और फरवरी 2024 में जो अलग अलग जगह भाषण दे रहे हैं वहाँ पर तीस हज़ार करोड़ का डिफरेंस डाल दिया। तो इतनी तेज़ी से तो हमारी इकोनॉमी नहीं ग्रो हो रही, डिफेंस बजट इतना तेज़ी से ग्रो नहीं हो रहा, हमारी जो जीडीपी है, ग्रोथ रेट है, वो तो छः सात परसेंट है, ये तो डेढ़ सौ परसेंट से भी ज़्यादा स्पीड से ग्रो कर दिया इन्होंने। तो झूठ बोलते हैं। पहला प्रधानमंत्री मैं देख रहा हूं जो हमारे देश का जो झूठ बोलता है और खुले में बोलता है और खुल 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 कर बोलता है, देश की सेनाओं के साथ झूठ बोलता है, देश के सैनिकों के साथ, पूर्व सैनिकों के साथ झूठ बोलता है। तो जब देश के सुरक्षा एजेंसियों के साथ जो झूठ बोल सकता है तो वो किसी के साथ भी बोल सकता है। किसानों के साथ झूठ बोलता है, किसानों के साथ में बोलता है कि 2022 में मैं उनकी इनकम डबल कर दूंगा, एमएसपी की गारंटी लेके आए थे, एमएसपी कहीं भी नहीं, उसके अलावा एमएसपी के अलावा पता नहीं क्या क्या बना दिया उसका। ठीक है, तीन कृषि कानून सिर्फ अपने पूंजीपति साथियों को फायदा पहुंचाने के लिए उन्होंने ये तीन कृषि कानून लेके आए थे। और उससे पहले अडानी और अंबानी और बहुत सारे पूंजीपति इनके साथी थे जिन लोगों को इन्होंने आ, उन्होंने साइलोज और गोदाम और बहुत कुछ एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर लिया था। तो ये उनको फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये कानून लेके आए थे।
अच्छा, जो अग्निपुत्र है उनके बारे में क्या बोलेंगे? जो अग्निपुत्र अभी जिस तरह से अग्निपथ
अग्निपथ स्कीम, देखिए मोदी साहब ने देश की सेना और सुरक्षा को कमज़ोर करने का काम किया है।
अग्निपथ स्कीम जो है, जिसके ज़रिए अग्निवीर सैनिक तैयार किए जा रहे हैं, मात्र चार साल के लिए काम करेंगे, अट्ठारह साल में भर्ती होंगे, बाईस साल के अंदर रिटायर हो जाएंगे, छः महीने की ट्रेनिंग होगी और छः महीने की ट्रेनिंग के बाद हमारा तकरीबन छः महीने की उसकी छुट्टी रहेगी। चार साल के कार्यकाल में तीन साल के लिए काम करेगा। ना उसका भविष्य, ना उसकी ट्रेनिंग, ना वो सेना में सही तरीके से सही तरीके से समाज समायोजित हो सकता है। तो हमें ऑल वेदर सैनिक ट्रेन सोल्जर को ट्रेन करने के लिए पाँच से छः साल लगते हैं। अलग अलग इक्विपमेंट के ऊपर, अलग अलग ट्रेड्स के ऊपर उसको तैयार करना होता है। तो अनट्रेंड सोल्जर्स को जब हम आर्मी के अंदर डिप्लॉय करेंगे तो वो सही तरीके से काम नहीं कर पाएगा। और क्योंकि वो सही तरीके से ट्रेन नहीं है, मेंटली फिजिकली रोबस्ट नहीं है, तगड़ा नहीं है, तो इसलिए सेना ने उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि वो ना तो इंडिपेंडेंट कहीं पे उसको डिप्लॉय कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, ना किसी सेंसिटिव जगह पे लगा सकते हैं। और इसका मतलब क्या हुआ कि आपको एक सैनिक के ऊपर एक और सैनिक लगाना पड़ेगा जहां कहीं पे भी उसको भेजेंगे। तो ऐसी सेना का हमने परिकल्पना नहीं की थी, ऐसी सेना की इमेजिनेशन हम नहीं कर सकते। हमें देश के लिए सुरक्षित और रेगुलर सैनिक चाहिए। हमारे देश में दो हिस्से हैं, पाकिस्तान और चाइना का बॉर्डर है और इंटरनल सिक्योरिटी के। तो हम टू एंड हाफ फ्रंट के ऊपर लड़ाई लड़ रहे हैं। तो हमें रेगुलर सोल्जर चाहिए जो अपना सर्वस्व बलिदान करने के लिए, देश पे न्यौछावर होने के लिए, कुर्बानी देने के लिए तैयार रहे। वो तब आता है जब उसको पता है कि मैं पहली बात मैं फुली ट्रेंड हूं और जब मैं आगे लड़ाई लड़ रहा हूं तो मेरे परिवार का रख रखाव, देखभाल मेरे देश के लोग करेंगे, तो मैं इस देश के लिए जान देने के लिए तैयार हूं। जब उसको पता है कि मैं दो साल बाद, तीन साल बाद रिटायरमेंट चले जाऊंगा, तो मैं किसी तरह से अपने को बच बचा के भाई घर पहुंच जाऊं। क्या ऐसे कमजोर सैनिक हमने तैयार करने चाहिए? ये मैं आपसे भी पूछता हूं। तो अग्निपथ योजना के जरिए इन्होंने नुकसान किया देश के सुरक्षा का, देश के युवाओं का, देश की सेना का। ये देश की सेना के साथ और सुरक्षा के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ है, घातक है ये कदम। और इसके और इसके दो पहलू हैं। अग्निपथ योजना लाने से पहले का पहलू, जब 60 लाख लोगों में से 1.5 लाख बच्चे सिलेक्ट हुए थे, उनको बेरोजगार कर दिया, ज्वाइनिंग की इंतज़ार कर रहे थे, उनको बेरोजगार कर दिया। इनमें से 200 से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने सुसाइड कर लिया, क्योंकि उनके सपने टूट गए देश की सेना को और देश की सेना में सेवा करने की। उसके बाद अग्निपथ के ज़रिए अग्निवीर लेके आए, जो कमज़ोर सैनिक, पूरी तरह से ट्रेन नहीं। और उसके साथ साथ जैसे मोदी जी जाति और धर्म के नाम पे देश को बांटते हैं, इसी तरह से उन्होंने सेना को भी बांटने का काम किया है। अग्निवीर सैनिक को मात्र 21,000 रुपया तनख्वाह दी जाएगी, रेगुलर सैनिक को 45,000। तो क्यों वो एक एक जैसा काम करेंगे? नहीं करेंगे। दूसरी बात, जब वो शहा एक ही यूनिट के दो आदमी शहीद हो जाते हैं तो शहादत के टाइम टाइम पे तो दोनों को अलग-अलग चीज़ों का अलग-अलग चीज़ें मिलेंगी। शहादत के अंदर भी भेदभाव कर दिया है। इस शहादत के अंदर रेगुलर सैनिक को जिस तरह से बचे हुए 15 साल तक का पूरी फुल सैलरी मिलेगी, पेंशन मिलेगी, ग्रेचुटी मिलेगी, एक्स सर्विसमैन का दर्जा मिलेगा, शहीद का दर्जा मिलेगा, उसके अलावा और तमाम जो बच्चों को, परिवार को हेल्थ बेनिफिट्स और शिक्षा, ये सब चीज़ का बेनिफिट मिलेगा। ये सब चीज़ से अग्निवीर को महरूम रखा गया है, उसको ये सब बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि एक ही यूनिट के अंदर काम करने वाले दो शहीदों के को जो, जो देश दे रहा है वो अलग-अलग चीज़ दे रहा है, उनके भेदभाव किया जा रहा है, भेदभाव किया जा रहा है। तो ऐसी सेना हमें नहीं चाहिए, हमें रेगुलर सैनिक चाहिए। कांग्रेस पार्टी ने फैसला किया है कि हम अपने मैनिफेस्टो के अंदर उन्होंने कहा है कि हम अग्निपथ योजना देश के लिए सही नहीं है, युवाओं के लिए सही नहीं है, इसको तुरंत प्रभाव से हम इसको ख़त्म करेंगे और पुरानी भर्ती प्रक्रिया को लागू करेंगे। उसके साथ-साथ अग्निवीरों को हम रेगुलर करेंगे और ये जो 1.5 लाख बच्चे जो ज्वाइनिंग की इंतज़ार कर रहे थे, उन सभी लोगों को हम ज्वाइनिंग कराने का प्रोसेस शुरू करेंगे।
सर, अभी ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, एक सवाल पूछ पूछ लेंगे कि अ, अभी जिस तरह से कि इलेक्शन टाइम है, हम जिस तरह से कि अगर देश को, देश के सेना को बचाना चाहें या फिर देश को बचाना चाहें तो ये वोटिंग भी एक माध्यम है, अपने आप को बचा सकते हैं।
बहुत लंबा ले लिया।
तो उसी उसी जरिए आप लोगों को क्या बोलना चाहेंगे कि आप उनका वोट वो किसको दे या फिर उनका वोटिंग का मूल्य क्या है, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
देखिए, ये आम चुनाव नहीं है, ये बहुत ही गंभीर चुनाव है, देश के संविधान को बचाने का चुनाव है, देश की संस्थाओं को बचाने का चुनाव है, देश की सेना को, देश की सुरक्षा को, देश के युवाओं के भविष्य का चुनाव है। ये जो 400 पार का नारा है, ये संविधान बदलना चाहते हैं। ये जो हमारी कांग्रेस पार्टी बात करती है, जितनी हिस्सेदारी उतनी भागीदारी, उसका, उसका मूल मंत्र यही है कि हम सभी को, हम सभी को साथ लेकर चलना चाहते हैं, सभी को उनका जो, जो भी उनका ड्यू बनता है वो उनको दे पाएं, युवाओं को रोजगार दे पाएं, महिलाओं को श-, का सशस्त्रीकरण कर पाएं, उनको पा-, उनकी एम्पावरमेंट कर पाएं, उनको 1 लाख महालक्ष्मी योजना के ज़रिए जिस तरह से हम 1 लाख रुपया उनका सालाना देने का हर परिवार के में, अ, सालाना देने के बात कर रहे हैं, जिस तरह से युवाओं को पहली नौकरी पक्की का, अ, वायदा कर रहे हैं, 30 लाख जो खाली पद हैं सरकारी, अ, सेंट्रल एजेंसीज के अंदर उसको भरने का काम हम कर रहे हैं। तो तमाम तरह की चीज़ें हैं जो हमारे मैनिफेस्टो के अंदर, हमारे न्याय पत्र के अंदर डाली गई हैं। तो हमारे जननायक राहुल गांधी जी ने, कांग्रेस पार्टी ने, खड़गे जी ने, सोनिया जी ने, इन सब ने और सब ने मिलकर एक फैसला किया कि हमें अपने देश को बचाना है, देश को न्याय, देश, देश के हर, अ, तबके को न्याय देना है। तो उस न्याय देने की लड़ाई है ये, और ये चुनाव हमारे देश के भविष्य को बचाने के लिए चुनाव है। तो इसलिए मैं सब आपके माध्यम से उड़ीसा के लोगों की बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि वैसे तो 3 चरण खत्म हो चुके हैं, 3 चरण में BJP एनडीए पूरी तरह से हार रहा है, BJP की सरकार किसी भी तरह से नहीं आ रही है, इंडिया की गठबंधन की कांग्रेस पार्टी की सरकार आ रही है। तो इसलिए आपकी और जिम्मेदारी बनती है कि आप अपने एक-एक वोट के ज़रिए अपने देश के संविधान को बचाने का काम करें, आपके देश की सेना को, सुरक्षा को, अपने आप को, अपने बच्चों के आने वाले भविष्य को बचाने का काम करें। अगर आपकी एक वोट इंडिया गठबंधन के कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट्स को मिलती है तो यहाँ से BJP का जाना तय है और देश में आपकी अपनी, आपके अपने लिए काम करने वाली, आपके, आपको न्याय देने वाली सरकार इंडिया की कांग्रेस की सरकार आएगी। और हमने वायदा किया है कि हम 15 अगस्त तक ये जो 30 लाख पद है वो भी भरने का काम चालू कर देंगे। तो आपकी अपनी सरकार के लिए, अपने भविष्य के लिए, अपने बच्चों के भविष्य के लिए, संविधान के भविष्य के लिए आप पूरी तरह से अपनी वोटिंग कल से शुरू हो रही है उड़ीसा के अंदर, सब लोग मिलकर कांग्रेस पार्टी को जिताएं और अपना भविष्य उज्जवल करें, अपने बच्चों का भविष्य उज्जवल करें। हाथ बदलेगा हालात, जुड़ेगा भारत, जीतेगा इंडिया।
ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଯେହେତୁ ଯେଉଁ ନିର୍ବାଚନ ସମୟ, ଆମେ ତ କହିବୁନୁ କେଉଁ ଦଳକୁ ଆପଣମାନେ ବାଛିବେ, କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଭୋଟ ନିହାତି ଭାବରେ ଦେଶ ଗଠନ କରିବାରେ ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ସପୋର୍ଟ ରହେ ଆଉ ବହୁତ ବଡ଼ ସହଯୋଗ ନିହାତି ଆବଶ୍ୟକତା ମଧ୍ୟ। ତେଣୁ ଯଦି ବି କାହାକୁ ଭୋଟ ଦେଉଛନ୍ତି ତାହେଲେ ନିଜ ମୁଣ୍ଡକୁ ଖଟାନ୍ତୁ ଆଉ ଆଙ୍ଗୁଠିରେ ଭୋଟ ଦିଅନ୍ତୁ, ତାହେଲେ ଦେଖିବେ ନିହାତି ଭାବରେ ଦେଶ ଗୋଟେ ପୁଣି ଗୋଟେ ସୁନାର ଦେଶ ହେବ ହିଁ ହେବ। ସୁନାର ଦେଶ ତ ଆମର ରହିଛି ସବୁବେଳେ, କିନ୍ତୁ ଏ ଦେଶକୁ କେମିତି ଗଢ଼ିବେ ସେଇଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ଦାୟିତ୍ୱ। ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ନିରଞ୍ଜନଙ୍କ ସହିତ ଅଜୟ କୁମାର, pratidin TV।